नमस्कार, आप देख रहे हैं AReal News. मैं हूं आपके साथ मैं मोनिका। Rrb NTPC के सीबीटी फर्स्ट रिजल्ट का अभ्यर्थियों को लंबे समय से इंतजार था, जो अब खत्म हो गया है। लेकिन अभ्यर्थियों के बीच रिजल्ट को लेकर खुशी के बजाय गुस्सा अधिक देखने को मिल रहा है। अभ्यर्थियों के गुस्से का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि रिजल्ट जारी होते ही ट्विटर पर #RRB NTPC scam ट्रेंड करने लगा। बता दें, छात्रों का आरोप है कि परीक्षा परिणाम जारी करने में भ्रष्टाचार हुआ है। Rrb NTPC के उम्मीदवारों का कहना है कि रेलवे भर्ती बोर्ड ने अपने भर्ती विज्ञापन में कहा था कि सीबीटी फर्स्ट एक तरह से एलिजिबिलिटी टेस्ट होगा। इसमें करीब 20% उम्मीदवार सीबीटी 2 के लिए शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे, लेकिन शॉर्टलिस्ट किए गए सिर्फ 4 से 5% ही उम्मीदवार। ये तो वही बात हो गई कि सरकार के कोई वादे के अनुसार युवाओं ने नौकरी के चाहत में घर घाट एक किया और पहाड़ तोड़ा और मिला क्या, सरकार की तरफ से थाली में परोसी चुहिया। वही उम्मीदवारों का आरोप है कि कुछ छात्रों को एक से अधिक पदों के लिए चुना गया है। ऐसे में यदि ये उम्मीदवार अपनी पसंद के पद चुनते हैं तो कई पद रिक्त रह जाएंगे, साथ ही अन्य छात्रों का भी चयन नहीं हो पाएगा। इसके चलते उम्मीदवारों ने परीक्षा परिणाम संशोधित करने की मांग की है। ट्विटर पर Rrb NTPC scam ट्रेंड होने के बाद आरआरबी ने एक स्पष्टीकरण जारी किया है। छात्रों के आरोपों पर जवाब देते हुए रेलवे बोर्ड ने स्पष्ट किया है कि उम्मीदवारों की शॉर्टलिस्टिंग तय नियमानुसार ही हुई है। अब बोर्ड ने किन किन आधारों पर कैंडिडेट्स का चयन किया है उसके बारे में हम आपको जानकारी देते हैं। पहला, CEN यानी कि केंद्रीकृत रोजगार अधिसूचना के पैरा 13.2 के अनुसार 1/2019 उम्मीदवारों की शॉर्टलिस्टिंग प्रत्येक स्तर के लिए अलग अलग विकल्पों और उनकी शैक्षिक योग्यता के आधार पर की गई है। इसके चलते प्रत्येक स्तर के दूसरे चरण के CBT 2 के लिए उम्मीदवारों को प्रत्येक रीजनल RRB की रिक्तियों के 20 गुना अनुपात में शॉर्टलिस्ट किया गया है। यानी कि यदि कई उम्मीदवार ने समान कट ऑफ स्कोर किया है तो सभी को शॉर्टलिस्ट किया गया है। दूसरे चरण में प्राप्त योग्यता के आधार पर उम्मीदवारों को तीसरे चरण की परीक्षा के लिए शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। इसमें रिक्तियों के 8 गुना कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा। तीसरा, फाइनल रिजल्ट में 35,281 अधिसूचित रिक्तियों की मेरिट लिस्ट होगी और किसी भी उम्मीदवार को एक से अधिक पदों पर नियुक्त नहीं किया जाएगा। चौथा, उच्च स्तरीय पद के लिए शॉर्टलिस्ट किए गए उम्मीदवार को निचले स्तर के पद के दूसरे चरण सीबीटी में उपस्थित होने से वंचित नहीं किया जा सकता है। और आखिरी में पांचवा, पहले वैकेंसी से 10 गुना शॉर्टलिस्टिंग की जाती थी, लेकिन इस बार दूसरे चरण की शॉर्टलिस्टिंग वैकेंसी से 20 गुना ज्यादा हो गई है। क्रिया पहले ही CAN के पैरा 13.6 में स्पष्ट रूप से इंगित की जा चुकी है। तो ये थी सरकार के स्पष्टीकरण।
कि उन्होंने किन किन आधारों पर यह अपनी स्पष्टीकरण की सूची जारी की है। फिलहाल इस खास खबर में इतना ही। ऐसी लेटेस्ट खबरें जानने के लिए देखते रहिए AReal News. नमस्कार।